दोस्तों, क्रेडिट कार्ड का bill payment ना करने के चलते एसबीआई ने एक हमारे ही सब्सक्राइबर को जो है केस फाइल कर दिया और उनके खिलाफ जो है अरेस्ट वारंट निकल चुका है। जी दोस्तों, मैं खुद का बात नहीं करूँ, हमारा ही जो सब्सक्राइबर है उन्हीं का ही मैं बात करूँ। यहाँ पे मैं स्क्रीनशॉट अब भी आपको दिखा रहा हूँ, उन्होंने हमारे चैनल पे कमेंट भी किया है, मैं स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ। सो क्या है मसला, क्या आपका भी ऐसा कुछ इशू है जहाँ पे आप अपना क्रेडिट कार्ड का बिल या फिर लोन का ईएमआई नहीं भर पा रहे हो, तो क्या आपके ऊपर भी लोन कंपनी या फिर बैंक ऐसे ही जो है अरेस्ट वारंट या फिर केस फाइल कर सकता है? तो दोस्तों आगे इस वीडियो को देखिएगा, पूरा डिटेल्स में बताऊंगा। हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमें टेक्स्ट एसएमएस किया है कि सर देखिए, मेरा एक क्रेडिट कार्ड था जो कि 2007 में मैंने लास्ट पेमेंट किया था, उसका उनतीस हज़ार का कुछ लिमिट था और वो जो है बहुत दिन से जो राइट ऑफ हो गया था और मैंने उनतीस हज़ार का लिमिट में से आठ हज़ार मैंने पेमेंट कर दिया था, तो दस बीस हज़ार रुपये बाकी था, तो वो राइट ऑफ था बहुत दिन से। लेकिन अभी जो है रिसेंटली मेरे पास कॉल आया और मुझे जो है मेरे नाम पे जो है केस फाइल कर दिया एसबीआई ने और मुझे अरेस्ट वारंट भी बोला बोल दिया गया है सोलह तारीख को। सो दोस्तों आपको बता देना चाहूँगा कि ऐसा जो मैसेज किया है हमारे सब्सक्राइबर ने, क्या ऐसा सच में हो सकता है या फिर हुआ है? मैं आपको बता देना चाहूँगा दोस्तों, ऐसा जो है अगर आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट्स आता है जहाँ पे लिखा है कि आपके खिलाफ केस फाइल हो गया है और वो एसएमएस के थ्रू आता है या फिर आपके व्हाट्सएप में आता है, तो आप जान लीजिए वो हंड्रेड परसेंट फेक होगा। क्योंकि देखिए दोस्तों, मैंने लास्ट वीडियो में जो बनाया था इसी टॉपिक के ऊपर बनाया था कि लोन डिफ़ॉल्ट करना या फिर क्रेडिट कार्ड का बिल नहीं दे पाना, ये कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं है, क्रिमिनल केस नहीं है। तो आपके ऊपर कोई भी जो है ऐसा पुलिस केस, वारंट, ये सब जो है किसी भी हालत में हो नहीं सकता अनटिल अनलेस कि आपके ऊपर कोई भी चेक बाउंस या फिर ईसीएस बाउंस का केस लगाए। और वो भी केस लगाने के लिए भी मैंने बताया था कि बहुत कुछ कंडीशन होता है, शर्त होता है, उसके लिए भी नोटिस सर्व करना होता है। और वो जो नोटिस आता है वो आपका पुलिस की तरफ से नहीं आएगा, डायरेक्ट आपके कोर्ट की तरफ से आएगा। कोर्ट का भी नोटिस अगर आपने इग्नोर किया तो कोर्ट का अवमानना के लिए आपके ऊपर कोई भी वारंट वगैरह निकल सकता है। लेकिन रेयर केस में होता है वो ना के बराबर होता है। मेरे हिसाब से तो मैंने आज तक ऐसा देखा नहीं कि किसी ने दस बीस हज़ार रुपये के क्रेडिट कार्ड का बिल नहीं भरा तो उसके खिलाफ जो है ऐसा कोई वारंट निकल गया। सो दोस्तों मेरे कहने का मतलब है अगर आपके पास पैसा है आप भर दीजिए, क्योंकि आपका पैसा ना भरने से आपका ये सिविल रिकॉर्ड या फिर आपका जो फिनेंशियल इशू है वो डिस्टर्ब होगा इन फ्यूचर। लेकिन पैसा नहीं है तो आपको इतना डर या, या फिर इतना पैनिक होने की जरूरत नहीं। सब्सक्राइबर के पास एसएमएस आया था, ये टोटली जो है फेक एसएमएस था या फिर फेक मैसेज था, व्हाट्सएप के थ्रू आया था, जो कि कलेक्शन एजेंट के थ्रू आया था। ये थर्ड पार्टी कलेक्शन एजेंट था जिन्होंने हमारे कस्टमर को ऐसा एसएमएस किया था कि आप इतना दिन के अंदर पेमेंट भरो नहीं तो अरेस्ट वारंट निकल जाएगा। सो आपके पास भी ऐसा हो सकता है, वो लोग कलेक्शन करने के लिए ऐसा ऐसा जो है तरीका अपनाते हैं और कस्टमर को डराते हैं। सिनारियो आता है तो आपको घबराना नहीं है, जैसा मैंने बताया वो फॉलो करिए, पैसा है पेमेंट कर दीजिए, नहीं है तो इतना ज़्यादा पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है। सो दोस्तों I hope आपको समझ में आ चुका होगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।